Hello everyone, welcome back to my channel Resu Monu vlog में। तो गाइस अभी देखिए मैं क्या कर रही हूँ सुबह सुबह का। वो चलनी है, उसमें ना सूजी सूजी निकाली हूँ, उसको चाल रही हूँ, देख रही हूँ कि कीड़ा वगैरह तो नहीं है, तो नहीं था तो फिर मैं उसमें और थोड़ा सा पैकेट से निकाल के डाल दी हूँ, क्योंकि आज मैं बनाऊँगी हलवा। मेरे patidev का फरमाइश है, उनको हलवा खाना है। और श्रेयु भी ना बहुत ज़िद कर रहा था, मतलब रो रहा था, इसलिए कि मुझे भी खाना है हलवा पूड़ी करके, तो उसी के लिए, क्योंकि वो ना बगल वाली दीदी के यहाँ बना था तो वो खाऊंगा करके बोला, तो वो दीदी दी थी, खाया था, फिर वो बोला कि वो खाऊंगा, हलवा खाऊंगा करके। तो मैं आज मैं हलवा बना रही हूँ और मेरे patidev को भी बहुत पसंद है। तो चलिए फिर आज नाश्ता में ही वही बना देते हैं। तो मैं आज काफ़ी सुबह से ही उठ गई थी क्योंकि मुझे बहुत सारा काम रहेगा करके, क्योंकि इसमें तो टाइम लगता ही है, हलवा में भी टाइम लगता है और पूड़ी बनाने में भी टाइम लगता है। तो देखिए आज मैं अभी ना आ, सूजी को मैं भूंज रही हूँ अच्छे से, तो पूरा गोल्डन ब्राउन होने तक से अच्छे से भूंज ली हूँ और उसमें डाल दी हूँ मैं इलायची, और उसके बाद अभी डाल रही हूँ, भूंज ली हूँ, उसके बाद मैं डाल रही हूँ शक्कर। तो और ना देखिए वहाँ पे जो बेलन, चौकी बेलन है ना, उसमें मैं टुकड़ा टुकड़ा करके रखी हूँ काजू और बादाम को, इसमें डालूँगी हलवा में करके। तो अभी मिक्स कर दी हूँ यहाँ पे, और थोड़ा सा ना मेरा हाथ जल गया है और कढ़ाई में टच हो गया है, तो हल्का सा जल गई हूँ आज बनाते बनाते मैं नाश्ता। और यहाँ पर देखिए शक्कर भी जो है ना वो अच्छे से मिक्स हो गया है, तो मैं यहाँ पर पानी डाल रही हूँ और उसके बाद उसमें चम्मच चलाते रहूँगी, नहीं तो पूरा नीचे क्या है तली में बैठ जाएगा और इकट्ठा हो जाएगा पूरा। तो उसको चम्मच चलाते रहने से ना वो अच्छा रहता है। तो यहाँ पर चम्मच चला दी हूँ और उसको काजू बादाम को भी मैं डाल दी हूँ और यहाँ पर हलवा मेरा हो गया है। उसके बाद देखिए यहाँ पर तेल में कढ़ाई में तेल निकाल ली हूँ और उसको रख दी हूँ मैं गैस में, और वहाँ पर मैं बेलन चौकी सब रख ली हूँ। और अब बना रही हूँ पूड़ी। तो मैं आज पूड़ी बनाऊंगी, कटिंग वाला पूड़ी बनाऊंगी मैं, गोल गोल छोटा छोटा बेल कर नहीं बनाऊंगी, बड़ा सा बेल लूँगी रोटी जैसे। उसके बाद मैं बीच से उसको कट कर लूँगी। तो देखिए यहाँ पर कट कर रही हूँ, तो चार टुकड़ा में कट कर रही हूँ वहाँ पे। तो देखिए यहाँ पर ना पूड़ी का जो हो गया है तेल थोड़ा सा गर्म। तो हम लोग के यहाँ क्या है ना, जब पूड़ी बनाते हैं या कुछ भी बनाते हैं छानने वाला, तो उसमें क्या है एक गिलास पानी अलग से रखते हैं और छोटा सा पूड़ी बना के फिर वहाँ पर भगवान जी को मतलब अग्निदेव को चढ़ाते हैं। तो उसको मैं कर दी हूँ, पूजा करना मतलब बोलते हैं, तो वो मैं कर दी हूँ। उसके बाद मैं बना रही हूँ, मतलब डाल दी हूँ पूड़ी तलने के लिए। तो देखिए यहाँ पर पूड़ी तल रही हूँ मैं, और वहाँ पर इंडक्शन में ना गैस सॉरी गैस बोलती हूँ, इंडक्शन में दूध गर्म करने के लिए रख दी हूँ।
गरम हो रहा है और इधर मैं ना पूड़ी बना रही हूँ, उसके बाद मैं तल रही हूँ।
फिर उसके बाद तल रही हूँ, क्योंकि फिर ना इकट्ठा कर कर के रखूँगी तो वो चिपक जाएगा। तो एक एक रोटी बना रही हूँ, फिर कट कर रही हूँ, फिर उसके बाद मैं तल रही हूँ। नहीं तो अभी यहाँ पे लग रहा था मुझे कि कोई होता काश तो आ, कोई बना देता इधर से उधर मैं सेक तल देती, लेकिन अब कोई है नहीं तो करना पड़ेगा मुझे ही। और उनको दे दी हूँ देखिए पूड़ी और हलवा, और ये खा रहे हैं और श्रेयांश को भी खिला रहे हैं। उसके बाद मैं यहाँ पर आकर ना कंप्लीट कर दी हूँ, तो पूड़ी भी मेरा कंप्लीट हो गया है। उसके बाद मैं निकाल रही हूँ अपने लिए नाश्ता और
श्रेयांश भी खाएगा साथ में मेरे, क्योंकि वो दोनों के साथ में खाता है।
और दूध को लेकर गई हूँ, गर्म हो गया है, ठंडा भी हो गया है, तो उसको डाल दूँगी फ्रिज में। और मैं अभी यहाँ पर नाश्ता कर ली हूँ और श्रेयांश को भी नाश्ता करा दी हूँ। और आज मैं बनाऊँगी भाजी की सब्ज़ी, प्याज भाजी और चना दाल। तो देखिए उसको मैं धो रही हूँ और प्याज भाजी को पहले से डुबा कर कट करके रख ली थी रात में, तो उसको डुबा कर रख दी हूँ। और वहाँ पर टमाटर डुबा के रखी हूँ, क्योंकि आज मैं बनाऊँगी टमाटर की चटनी। मटर भी छील ली थी रात में ही, तो मटर और टमाटर की चटनी दोनों मिक्स करके मतलब बनाऊँगी। तो यहाँ पर अब मेरा बर्तन भी रखाया हुआ है, तो उसको भी मैं सेट कर देती हूँ। और यहाँ श्रेयांश ना मुझे कुछ बोलने आया था कि पाई करो ना मम्मा। तो गाइस आप ही, आप लोग ही बताइए, यहाँ पर ना मैं पाई करने के लिए उसको, मतलब ऐसा नहीं है कि नहीं करती हूँ पाई, मैं थोड़े थोड़े टाइम में मैं पाई करते रहती हूँ उसको, बट उसको लगता है ना आप काम कर रहे हो तो पाई करके काम करो। नहीं हो पाता गाइस, नहीं हो पाता। पाई करते रहूँगी तो मेरा दोनों हाथ में इधर उधर का काम रहता है, वो कैसे हो पाएगा, आप ही लोग बताइए। तो उसको ना मैं थोड़े थोड़े देर में पाई करते रहती हूँ, फिर उसको उतार देती हूँ, फिर इधर काम करने के लिए आती हूँ। काफ़ी मुश्किल होता है बट कोई ना कर ही लेती हूँ मैं। और यहाँ पर देखिए मेरा बर्तन था, हम लोग नाश्ता वगैरह किए थे उसका, तो बहुत सारा ही बर्तन हो गया था, तो उसको पूरा धो ली। और यहाँ पर मैं लहसुन छील रही हूँ भाजी को छौंका लगाने के लिए, तो उबालने के लिए रख दी हूँ मैं भाजी को। और उसको ना श्रेयांश को मैं डांट रही हूँ, बोल रही हूँ आप वहीं पर टीवी देखते रहो बैठ के, मैं इधर बना रही हूँ करके। तो वो ना बार बार किचन में ही आ रहा है और डर लगता है किचन में आके यहाँ गैस के पास चिपक जा रहा था और इधर मैं खाना बना रही हूँ और कभी अचानक से टच हो जाए तो, तो उसके लिए उसको हमेशा मना करते रहती हूँ, बट वो मानता नहीं है। और देखिए यहाँ पर कैंची को कैसे पकड़ लिया है वो, थोड़ा सा भी मतलब ना पलक झपकते ही वो जो चीज़ को नहीं छूना चाहिए ना, वो चीज़ को पकड़ लेता है वो। इसी कारण से काफ़ी ऊपर ऊपर मैं रखती हूँ, बट मुझे अभी काटना है मेथी भाजी को, इसकी वजह से मैं उसको निकाली थी। तो देखिए यहाँ पर ना पान, पाँव ना करके फिर वो आ, मतलब पाने के लिए ही वो रो रहा था, तो पा पा ली। उसके बाद यहाँ पर फिर मैं देखिए सब चम्मच चला रही हूँ सब्जी को, और वहाँ पर टमाटर को भी मैं कट करके रख ली हूँ। और वहाँ पर गई हूँ मैं श्रेयांश को टीवी देखो बेटा, थोड़ा देर बैठी थी। उसके बाद फिर मैं आ गई हूँ यहाँ पे सब्जी को देखने के लिए, और फ्रीज से मटर निकाल के लेके आई हूँ क्योंकि उसी में रख दी थी। उसके बाद धोई हूँ उसको, फिर डाल दी हूँ। तो टमाटर को भी मैं डाल दी हूँ, मटर हो गया था तो। और फिर इधर आई हूँ, देखिए मतलब जो बिस्तर है पूरा पड़ा हुआ है, किसने गंदे सा लग रहा है, तो उसको फिर मैं सेट करने के लिए, और श्रेयांश यहाँ पे रो भी रहा है ना, देखिए उसका टीवी चालू करके दे दी हूँ, फिर भी वो नहीं देख रहा है। और देखिए बाहर निकलने की कोशिश कर रहा है, बट ना मैं उसको बोलती हूँ भागो बाऊ है उधर मत जाओ करके, तो फिर भी वो चला गया है। बट उसको मैं बोली हूँ कि अगर आप जा रहे हो तो देख के फिर आना। तो वो नीचे गया है, दीदी है या दादाजी लोग हैं तो वो जाएगा, नहीं तो फिर वापस आ जाएगा। तो वो ना फिर मैं देखने गई थी तो फिर वो वापस आ गया क्योंकि वहाँ पर उसके दादाजी लोग नहीं थे। तो यहाँ पर ना फिर ऊपर में चढ़ गया है और वो टीवी देख रहा है। और मैं इधर पूरा बिस्तर को झाड़ ली हूँ और उसके बाद पूरा देखिए वहाँ पे रख दी हूँ सेट करके। और फिर अभी अब मैं जाऊँगी किचन में, देखिए तो झाड़ू पकड़ ली हूँ, अब मैं झाड़ू लगाने के लिए गई हूँ। और इसमें ना बहुत सारा चींटी हो गया था, बहुत ही सारा चींटी हो गया था, तो उसको बाहर रख के आई हूँ। और वहाँ पर ना जहाँ पर डस्टबिन था वहाँ पर ना हीट को छिड़की हूँ, तो चींटी लोग सारे मर जाएंगे। उसके बाद उसको ना उठा दूँगी। और यहाँ पर लगाने के लिए फिर आ गई हूँ मैं झाड़ू। देखिए मैं जहाँ जहाँ झाड़ू लगा रही हूँ वहाँ वहाँ श्रेयु चल रहा है ना, वो वैसे ही करता है। और अभी मैं देखिए सबको सेट कर कर के रखी हूँ अच्छे से, और वहाँ पर वो खेल रहा है। और फिर फेंक दिया था मेरा पूरा तकिया वगैरह सबको, फिर उसके बाद उठाई हूँ। और इधर आ गई हूँ मैं सब्जी को फिर देखने के लिए, तो उधर का मेरा पूरा झाड़ू वगैरह हो गया है। और सब्जी में क्या है, धनिया डालूँगी। देखिए तो धनिया को धो कर निकाल रही हूँ और उसके बाद फिर मैं उसमें डालूँगी। तो चटनी मेरा हो ही गया है, पक गया है, पूरा मिक्स हो गया है।
और श्रेयु को देखिए, <laughs> पूरा मेरे साथ में ही ना दिन भर चिपके रहता है। बस वो बस वैसे ही करते रहता है, रोते रहता है बस वो, पाना मम्मा पाना मम्मा पाना मम्मा, और कुछ नहीं। और यहाँ पर देखिए, मेरा चटनी जो है ना बन गया है। उसके बाद यहाँ पर मैं भाजी को छौंका लगा रही हूँ तो उबल गया है ना तो वहाँ पर देखिए पानी ड्रेन होगा करके उसमें जाली वाले बर्तन में रख दी हूँ। और उसके बाद मैं यहाँ पर चावल को भी धो के रख दी हूँ देखिए यहाँ पर इंडक्शन में। और इधर मैं छौंका लगाने की तैयारी कर रही हूँ तो हो गया है तो छौंका लगा भी दी हूँ मैं। फिर उसके बाद उसमें हल्दी और नमक डाल दूँगी। मैं भाजी में ना थोड़ा सा हल्दी डालती हूँ, पता नहीं आप लोग डालते हैं कि नहीं डालते हैं, बट मैं तो डालती हूँ थोड़ा सा हल्दी। उससे मतलब अच्छा रहता है। मेरे पापा हैं ना, वो भी हमेशा मतलब डलवाते हैं। हम लोग पहले भी अपने घर में भी थे ना तो भी हम लोग हल्दी डालते थे और यहाँ ससुराल में भी आई हूँ, तब भी यहाँ मैं हल्दी डालती हूँ। तो देखिए गाइस, यहाँ पर ना मैं मिक्स कर दी हूँ टमाटर को, उसके बाद वहाँ पर ना चम्मच चला रही हूँ चावल को ताकि चिपके ना। और यहाँ पे मुझे ऐसा लगा कि कुछ गिरा है, तभी मैं इधर पलट गई पूरा, घूम गई मतलब, बट कुछ नहीं गिरा था। और पूरा टमाटर पक गया, उसके बाद यहाँ पर मैं भाजी को डाल देती हूँ, डाल दी हूँ और उसको अच्छे से मिक्स कर दी हूँ और ढक के रख दी हूँ उसको, भाजी को। और फिर इधर आ गई हूँ मैं पोछा लगाने के लिए। तो बाहर तरफ़ का मेरा पूरा पोछा लग गया है। उसके बाद देखिए हॉल में आ गई हूँ पोछा लगाने के लिए। और यहाँ पर श्रेयान जो है ना पोयम देख रहा है, तो यहाँ पे चल रहा है लाला जी का पोयम चल रहा है, तो उसी को देख रहा है। वो आजकल वही उसी को ही पसंद करने लग गया है, काफ़ी पसंद करता है। म, मतलब ना हर हमेशा ना बोलते रहता है लाला जी वाला लगाओ, आ, तो अभी ना वही देख रहा है, तो उसी को लगाई हुई हूँ मैं। तभी वो चुपचाप बैठ के देख रहा है, नहीं तो उसका बदमाशी चालू ही रहता है वो। और यहाँ पर देखिए हॉल का लग गया है मेरा पोछा, अब रूम में आ गई हूँ। तो देखिए गाइस झटपट से फिर मैं इधर रूम का भी मैं पोछा लगा ली हूँ। और उसके बाद मैं चली गई हूँ किचन में चावल को देखने के लिए, क्योंकि रख के आई थी। तो हो गया है चावल मेरा पक गया है, देखी तो। तो उसके बाद मैं उसको पसा रही हूँ। और यहाँ पर सब्जी को भी मैं ना पोछा लगा रही थी, तो आकर फिर मैं बंद कर दी हूँ। तो हो गया है चावल मेरा पक गया है। और उसके बाद मैं टिफ़िन में पैक कर ली हूँ अपना खाना को, और जो बर्तन खाली हुआ है उसको मैं मांज भी धो ली। फिर उसके बाद दीदी को मैं बोली चालू करने के लिए पानी को, तो वो चालू करी हैं। तो मैं अभी गुंडी वगैरह में भर रही हूँ और बॉटल्स में मैं भर ली हूँ और उसको रख ली हूँ झोला में, क्योंकि अब शॉप लेकर जाएंगे। और यहाँ पर देखिए जग में मेरा भराया नहीं था तो उसमें मैं पानी भर रही हूँ। और यहाँ पर गैस को क्लीन कर दी हूँ पूरा मैं, पूरा पोंछ ली हूँ गैस को और स्लेब वगैरह पूरा। और उसके बाद मैं गई थी रेडी होने के लिए।
तो हो गई गाइस मैं रेडी। हाँ थोड़ा सा राहत मिला, अब रेडी हुई हूँ, पूरा काम हो गया कंप्लीट मेरा। और अब इनको फ़ोन भी लगा दी हूँ, तो अब चलूँगी अब मैं दुकान। तो फिर इस वीडियो को यहीं पर इन करूँगी, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।